जय हिंद दोस्तों, आज का जो प्लाट है वो 40 बाई 60 फीट का प्लाट है। पूरा वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग प्लान रेडी किया गया है, तो प्लान को लास्ट तक ज़रूर देखें, तभी आपको प्लान और वास्तु के सारे टिप्स समझ में आएंगे। तो प्लान को ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये जो प्लाट है इसकी पीछे से भी चौड़ाई 40 फीट है और आगे से भी 40 फीट है। लंबाई वो आप देख रहे हैं, आपको समझाने के लिए मैंने दे रखी है, पूरी 60 फीट इसकी लंबाई है, दोनों तरफ से 60 फीट लंबाई है। अब आपको दिशाओं का बता दूं, ये प्लाट आपका नॉर्थ फेसिंग यानी उत्तरमुखी प्लाट है। आगे से इसके मेन रोड जा रही है, इस साइड में इसके वेस्ट यानी पश्चिम दिशा है, इस साइड में इसके पूर्व दिशा है यानी कि ईस्ट दिशा है, पीछे की तरफ इसके साउथ यानी कि दक्षिण दिशा है। ओके, तो आपका ये प्लाट है उत्तरमुखी, आगे से रोड जा रही है। प्लाट की जो चौड़ाई है वो 40 फीट है। तो सबसे पहले जो मेन गेट है वो हम रोड से हम घर के अंदर एंटर करेंगे तो मेन गेट हमने यहाँ लगाया है। देखिए यहाँ इतनी दूर में हमने मेन गेट दिया है बड़ा, आप इसको अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेन गेट से जैसे हम अंदर एंटर करते हैं तो 6 फीट 3 इंच की आगे हमने जगह छोड़ी है खाली। ओके, यानी वो जगह आप पार्क के लिए या किसी भी अपने छोटे बगीचे के लिए यूज कर सकते हैं। उसके बाद में देखिए इस लाइन से यहाँ तक और इस दीवार से यहाँ तक हमने पार्किंग के लिए जगह छोड़ी है। ये आपका पार्किंग एरिया हो गया है, काफ़ी बड़ा स्पेसफुल आपका पार्किंग एरिया होगा। 16 बाई 3 फीट इसकी चौड़ाई है, 16 बाई 3 फीट, और इसकी जो लंबाई है वो आपकी 16 फीट है। तो काफ़ी स्पेसफुल और बड़ा पार्किंग आप अपनी फोर व्हीलर टू व्हीलर आराम से खड़ी कर सकते हैं। यहाँ पर आप जो ये निशान देख रहे हैं, यहाँ पर आपको भूमिगत अपना पानी का टैंक टैंक भूमिगत पानी का टैंक यहाँ बनवाना है। ओके, तो पानी का ये स्पेस हो गया है, ठीक है। अब देखिए पार्किंग से हम अंदर एंटर करेंगे तो ये सीढ़ियाँ दी गई है। देखिए 3 सीढ़ियाँ हैं, 3 सीढ़ियाँ, ये सिट आउट है। यहाँ बैठने के लिए हमने 6 फीट 6 इंच बाई 6 फीट का एक स्पेस रखा है जो आप बैठने के लिए सिट आउट है। तो यहाँ पर इसके बाद में हमने घर में एंट्रेंस का एंटर दिया है, यानी पार्किंग से हम यहाँ जाएंगे इस बरामदे में, बरामदे में जाकर हम घर के अंदर एंटर करते हैं। अगर आप सीधी सीढ़ियाँ लगाकर एंटर करना चाहें तो कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड है। तो घर के अंदर की जो लकड़ी का जो चौखट लगती है वो यहाँ लगेगी। इसके बाद हम घर के आंगन में एंटर करते हैं। ये आपके घर का हो गया आंगन, काफ़ी स्पेसफुल आंगन है जिसे हम हॉल भी बोलते हैं। काफ़ी स्पेसफुल बड़ा आंगन दिया गया है। इसकी जो चौड़ाई है वो यहाँ से यहाँ तक 20 फीट है और जो लंबाई है वो आपकी 16 फीट है। तो ये आंगन हो गया आपका काफ़ी बड़ा सोलह बाई बीस फीट का आंगन हो गया है। आंगन के अंदर हमने इस साइड में देखिए बड़ी विंडो दी है, जिससे पूरे आंगन में काफ़ी अच्छी रोशनी आएगी। एक विंडो हमने पार्किंग एरिया की तरफ रखी है, तो आंगन में आपकी दो बड़ी खिड़कियां हो गई है, जिसमें पूरी अच्छी आपकी रोशनी आएगी। ठीक है, अब आपको एक ज़रूरी बात मैं बता दूं, इस जो घर में हमने देखिए पूरी तीनों तरफ हमने तीन फीट की जगह रखी है, यानी कि तीन फीट जगह छोड़ के हमने घर बनाया है। तो आपकी इस साइड में भी तीन फीट लास्ट तक जगह है, पीछे भी हमने तीन फीट जगह छोड़ी है और साइड में भी तीन फीट जगह छोड़ी है। ये जगह हमने इसलिए छोड़ी है, अगर आपका प्लाट बीच का प्लाट है तो आप खिड़कियां कहाँ निकालेंगे और रोशनी और वेंटिलेशन कैसे होगा आपका घर का। अगर आपके तीनों तरफ पड़ोसियों के मकान हैं तो आपको खिड़कियां निकालने के लिए जगह चाहिए, और अगर बराबर की जगह आपके तीनों तरफ है तो आपका कोई वास्तु दोष भी नहीं होगा और पूरी खिड़कियां आपके घर की इसमें निकल जाएगी और घर काफ़ी खुला खुला और बहुत ही सुंदर आपका घर बनेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये खिड़की हमने हमारे घर के अंदर ही निकाली है, जैसा कि मैं आपको समझा देता हूँ। ये खिड़की पार्किंग एरिया में है। अब जैसा कि ये जो कॉर्नर है, देखिए उत्तर और पूर्व दिशा का जो कॉर्नर होता है, इतना जो कोना होता है, इसमें आपको पानी का भी स्पेस रखना होता है और अपना पूजा घर भी यहीं होता है। तो देखिए आंगन में हमने यहाँ पर ओपन पूजा घर का स्पेस रखा है। ये जो आप स्वास्तिक देख रहे हैं, यहाँ पर आपको पूजा घर बनाना है, तो यहाँ आपका बनेगा पूजा घर। ओके, काफ़ी सुंदर आपका पूजा घर लगेगा। यहाँ पर पूरे जो आंगन होता है हमारा ब्रह्म कोण होता है, तो यहाँ पूजा घर देंगे तो काफ़ी सुंदर भी लगेगा। अब देखिए इस आंगन से आपको इस साइड में एंटर करना है। एंटर करेंगे तो आपको देखिए दो गेट दिखाई देंगे, ये फर्स्ट गेट, ये सेकंड गेट। तो सबसे पहले हम इस गेट के अंदर एंटर करते हैं, तो ये आपका हो गया फर्स्ट रूम। काफ़ी स्पेसफुल बड़ा रूम है ये। इस रूम का जो मेजरमेंट है वो मैं आपको बता दूं, ग्यारह फीट बाय सोलह फीट का ये आपका रूम है। काफ़ी बड़ा स्पेसफुल ये रूम होगा। इस रूम के अंदर ये जो आप स्पेस देख रहे हैं, ये लेटरिन बाथरूम है। अटैच लेट बाथ हमने दिया गया है हमारे द्वारा इस रूम में। काफ़ी स्पेसफुल ये आपका लेट बाथ होगा। पाँच बाई छः फीट का लेटरिन बाथरूम हो गया। इसकी वेंटिलेशन विंडो पीछे हो गई। इस रूम में देखिए एक खिड़की हम इधर रख रहे हैं, एक खिड़की हमने इधर रखी है। अगर आप चाहें तो एक खिड़की आप अपने आंगन में भी रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। वरना अगर आप दो भी खिड़कियां रखेंगे तो काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन होगा। रूम में काफ़ी अच्छी पॉजिटिव एनर्जी रहेगी और काफ़ी अच्छी रोशनी रहेगी। अब इस रूम से सीधे हम सामने के गेट में एंटर करते हैं। देखिए ये गेट है, इसमें एंटर करते ही आपका सेकंड रूम हो गया है, बड़ा रूम है। इस रूम का जो मेजरमेंट होगा वो आपका होगा ग्यारह फीट बाय सत्रह फीट। काफ़ी बड़ा रूम रहेगा। एक खिड़की आपके इधर इस साइड में दी गई है दीवार में, एक खिड़की आप इस साइड में, दो खिड़कियां होगी। यहाँ पर आपका बेड आराम से लग जाएगा। इस रूम का बेड आपका यहाँ लग जाएगा। और इसमें एक अटैच हमने लेट बाथ दिया है, लेटरिन बाथरूम अटैच रखा है, जिसका जो मेजरमेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। छः फीट सात इंच बाय पाँच फीट इसका मेजरमेंट हो गया है। वेंटिलेशन विंडो आप देख रहे हैं, लेट बाथ की हमने पीछे की तरफ दी है। दोनों लेट बाथ में आपको वेंटिलेशन विंडो ज़रूर देनी है, जिससे इनकी नेगेटिव एनर्जी आपके रूम में और घर में ना जाए। ओके, तो आपके दोनों रूम हो गए, लेट बाथ हो गए, यहाँ तक आप समझ गए। अब देखिए यहाँ से हम वापस इस रूम से आंगन में एंटर करते हैं। आंगन में एंटर करते ही ठीक सामने आप ये जो देख रहे हैं, ये आपकी डाइनिंग टेबल का स्पेस दिया हमने। ये आपकी डाइनिंग टेबल है, यहाँ पर आपकी टेबल वगैरह कुर्सियाँ वगैरह लग जाएगी। ठीक है, तो डाइनिंग टेबल का जो हमने स्पेस रखा है, ये आपने रखा है, ये आपका डाइनिंग एरिया हो गया है, पूरा डाइनिंग एरिया है। इसका आपका मेजरमेंट है दस फीट की चौड़ाई है और बीस फीट की इसकी लेंथ है। दस फीट की चौड़ाई और बीस फीट की इसकी लेंथ है। यहाँ पर इस डाइनिंग एरिया से ठीक हम इधर एंटर करते हैं तो आपकी ये सीढ़ियाँ हैं। आपकी सीढ़ियाँ देखिए दक्षिण की तरफ जा रही है, फिर घूमकर वापस उत्तर की तरफ यानी नॉर्थ की तरफ खुल रही है। पूरी वास्तु के अकॉर्डिंग सीढ़ियाँ होगी। सीढ़ियों का जो हॉल बनेगा उसमें आपको एक बड़ी खिड़की रखनी है जो पीछे की तरफ खुलेगी, जिससे क्या इससे पूरी पॉजिटिव एनर्जी और हवा पूरे आपके डाइनिंग एरिया से होते हुए पूरे घर में जाएगी। पूरा घर बहुत शानदार लगेगा। सीढ़ियाँ भी आपकी काफ़ी सुंदर लगेगी, क्यों सीढ़ियाँ हमने बाहर निकलती हुई बनाई गई है हमारे द्वारा, तो पूरा आपको इसमें कोई फेरबदल करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी अच्छी सीढ़ियाँ दी गई है। अब देखिए इस डाइनिंग एरिया से हम इधर एंटर करते हैं तो ये जो गेट है इसमें से एंटर करते ही, जैसा कि आपको पता है ईस्ट और साउथ का यानी पूर्व और दक्षिण का जो कॉर्नर होता है वो अग्निकोण होता है। तो यहाँ पर हमने आपको दिया है रसोई घर यानी कि आपका किचन। काफ़ी सुंदर आपका ये किचन होगा। किचन का मेजरमेंट होगा आपका दस फीट बाय ग्यारह फीट का, काफ़ी बड़ा किचन है। किचन की एक खिड़की आप इस तरफ खोलिए, ओके, और यहाँ पर आप किचन की अलमारी वगैरह बनाइए। गैस चूल्हा आपका यहाँ लग जाएगा इस खिड़की के इस साइड में। पानी का जो आप वॉश बेसिन बनाएंगे वो आपको उत्तर की दीवार में बनाना या यहाँ बनाइए या यहाँ बनाइए, ओके। किचन का एक गेट हमने बाहर की तरफ ओपन किया है, ये गेट हमने बाहर की तरफ ओपन किया है इस गैलरी में, ताकि आप अगर बाहर, बाहर भी अगर कोई आपको काम हो तो आप आराम से इधर इस साइड से भी आप एंटर या आउट हो सकते हैं, ओके। किचन के अंदर हमने एक स्टोर रूम दिया है इस साइड में, एक काफ़ी बड़ा आपका स्टोर रूम होगा, काफ़ी स्पेसफुल ये स्टोर रूम है। स्टोर रूम का देखिए दस फीट बाई आपका ये स्टोर रूम रहेगा छः फीट का, दस भी दस फीट इसकी चौड़ाई है, छः फीट ऐसे लंबाई है। ओके, तो काफ़ी स्पेसफुल आपका स्टोर रूम रहेगा। ये आपका किचन हो गया, स्टोर रूम हो गया। इस किचन से आप इधर भी एंटर हो सकते हैं, इधर भी निकल सकते हैं आउट, और इधर भी एंटर हो सकते हैं डाइनिंग एरिया में। तो पूरे प्लान को एकदम आप ध्यान से देख लीजिए। चालीस बाई साठ का ये आज का आपका प्लान है। इस साइड में आपके जो आप खाली जगह बाहर देख रहे हैं, यहाँ पर आप अपना बगीचा लगा सकते हैं, काफ़ी सुंदर। और घर के चारों तरफ आप फूल लगाइए, फूल के पेड़ पौधे लगाइए, काफ़ी सुंदर लगेगा आपका घर और पूरा वास्तु के अकॉर्डिंग आपका मकान होगा। तो I hope दोस्तों आपको ये प्लान बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, अपने मित्रों में दोस्तों में शेयर करें। और नेक्स्ट वीडियो अगर आपको देखना है तो देखिए वीडियो के नीचे जो रेड लाल कलर में सब्सक्राइब बटन दिया गया है उसको क्लिक करें और सामने बेल आइकन को दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद।